Top most selling cars in India, उसके बारे में हम जानकारी देंगे, माइलेज के बारे में, इंजन के बारे में, फ्यूल के बारे में और उसकी प्राइसेस हम आपको बताएंगे। 10 नंबर पे आ जाती है maruti suzuki celerio और उसकी प्राइस हम बताएं तो 5 लाख से 7 लाख के अराउंड आ जाती है। इसकी एक्स शोरूम प्राइस है ये। और फिर हम उसके फ्यूल के बारे में बताएं, पेट्रोल और सीएनजी दोनों में अवेलेबल है। पेट्रोल में आपको 25 के अराउंड माइलेज दे देती है, सीएनजी में आपको 35 जो सबसे बढ़िया माइलेज है वो दे देती है। और आपको ये मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिल जाती है। और इसके इंजन की बात करें तो 998 सीसी का इसका इंजन है और आप उसको 1000 सीसी मीन्स आपको बहुत बढ़िया इंजन भी मिल जाता है। 9 नंबर पे आ जाती है tata tiago, जिसकी प्राइस है 540 से 782 लाख, जो आपको 1200 सीसी के इंजन के साथ मिलेगी। उसकी माइलेज आपको 26 सीएनजी में अवेलेबल रहेगी और जो आप पेट्रोल में करना चाहो तो उसमें आपको 20 के अराउंड आपको माइलेज दे देगी। उसकी BHP 84.82 और 5 सीटर है और ट्रांसमिशन उसमें ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही। 8 नंबर पे आ जाती है Hyundai की i20, उसकी प्राइस जाती है 7.07 से 11.62 लाख तक। और उसकी हम माइलेज की बात करें तो उसकी माइलेज है 20 से 19 तक की माइलेज वो दे देती है। और उसमें फ्यूल ऑप्शन आ जाता है कि आपको पेट्रोल डीजल और पेट्रोल डीजल में ही अवेलेबल है अभी तो, क्योंकि वो सीएनजी में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वो एक बहुत ही प्रीमियम कार है इसलिए वो सीएनजी में अवेलेबल नहीं है। 7 नंबर पे आ जाती है maruti एस्प्रेसो, जिसकी प्राइस है 3.85 से 5.99 लाख। ये आपको एक्स शोरूम प्राइस बता दी है मैंने। और उसकी माइलेज है 21.7 kmpl। उसका इंजन आता है 1000 सीसी का इंजन आता है और 65.71 bhp निकालता है। ये आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में भी अवेलेबल रहेगी। और फ्यूल की बात करें तो ये सिर्फ पेट्रोल में अवेलेबल रहेगी आपको। 6 नंबर पे आ जाती है Hyundai Grand i10 Nios, जो 5.43 लाख से 8.51 लाख तक उसकी प्राइसिंग रहती है। और उसके इंजन की बात करें तो 1200 सीसी का इंजन मिल जाता है, ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों में अवेलेबल है। उसकी BHP आपको मिल जाती है 98.63 और वो माइलेज दे देती है पेट्रोल में 20 के अराउंड और सीएनजी में आपको माइलेज दे देती है 28 के अराउंड, जो बहुत ही अच्छी माइलेज है। और नंबर पे आ जाती है maruti suzuki swift, उसकी प्राइसिंग हम आपको बता देंगे।
5.91 लाख से 8.84 लाख तक एक्स शोरूम प्राइस उसकी होती है। ये आपको CNG petrol में अवेलेबल है और ये आपको मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों में अवेलेबल है। और फिर उसकी हम माइलेज की बात करें तो 30 की माइलेज क्लेम करती है कंपनी CNG में और 20 के अराउंड आपको मिल जाती है पेट्रोल में। फोर्थ नंबर पे आ जाती है maruti suzuki dzire. उसकी प्राइस है 6.23 लाख से 9.17 लाख तक। ये आपको एक्स शोरूम प्राइस बताई जा रही है सब। और ये पेट्रोल और CNG दोनों में अवेलेबल है। और उसकी ट्रांसमिशन के बारे में बात करें तो मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में अवेलेबल रहेगी। और उसमें आपको जो पेट्रोल में माइलेज चाहिए तो 23 से 24 की माइलेज दे देती है और CNG में आपको 32 की माइलेज दे देती है। और उसकी इंजन की बात करें तो 1200 सीसी का उसका इंजन आपको मिल जाता है। थर्ड नंबर पे आ जाती है आपकी alto, जो सबकी पसंदीदा हैचबैक कार है। उसकी प्राइस हम आपको बता देंगे कि 3.39 लाख से 5.05 लाख तक एक्स शोरूम प्राइस उसकी जाती है। ये आपको पेट्रोल और CNG में दोनों में अवेलेबल है। और इसकी हम इंजन की बात करें तो 700-800 सीसी का इंजन आपको मिल जाता है। और इसकी हम माइलेज की बात करें तो 31 के अराउंड मिल जाती है CNG में और 22 आपको वो पेट्रोल में दे देगी। और ये आपको ट्रांसमिशन मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में। सेकंड नंबर पे आ जाती है maruti suzuki वैगनआर, जो अब तक की सबसे मोस्ट सेलिंग कार रही है। और उसकी प्राइस हम आपको बताएं तो 5.47 लाख से 7.17 लाख तक एक्स शोरूम जाती है। और ये आपको पेट्रोल और डीजल दोनों, पेट्रोल और CNG दोनों में अवेलेबल रहेगी और मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों अवेलेबल रहेंगे। और उसकी माइलेज की बात करें तो 34 kmpl की माइलेज दे देती है और उसमें आपको पेट्रोल में 20 से 19। फर्स्ट नंबर पे आ जाती है आपकी maruti suzuki baleno, जो इसकी प्राइस है 6.42 लाख से 9.60 लाख तक जाती है। और ये उसकी एक्स शोरूम प्राइस है। ये आपको ओनली ऑन पेट्रोल में अवेलेबल रहेगी। और ये आपकी इंजन की बात करें तो 1200 सीसी का इंजन आपको मिल जाता है। ये माइलेज 22 की क्लेम करती है कंपनी, पर ये 19 के आसपास आपको माइलेज दे देगी। और ये आपको फ्यूल में पेट्रोल में अवेलेबल है और ट्रांसमिशन इसका मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में अवेलेबल है। और ये 5 सीटिंग कार। तो मेरा नाम था Harsh Patil और आप देख रहे थे AutoTimes. और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले और वीडियो को लाइक करना मत भूले।